हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे डिसऑर्डर के बारे में जिसमें जो है किसी व्यक्ति की फ़ूड, लिक्विड या फिर उनका अपना सलाइवा जो है उसको ही सेफली और एफिशिएंटली निगलने की एबिलिटी जो है अफेक्ट होती है और इस प्रॉब्लम को मेडिकल टर्म्स में हम Dysphagia के नाम से जानते हैं। ख़ास तौर से जो एज लोग हैं उनमें ये समस्या ज़्यादा देखने में आती है। आ, सुनने के लिए तो बहुत छोटा सा लगता है कि खाना खाने में आपको डिफ़िकल्टी हो रही है, लेकिन ये प्रॉब्लम जो है काफ़ी बड़ा रूप ले लेती है अगर आप इस पर टाइमली ध्यान नहीं देंगे तो। इसलिए आज हमने Dysphagia को चुना है ताकि हम इसके सभी सिम्टम्स और कॉजेज़ की बात कर पाएँ, साथ में जो है इसका जो है ट्रीटमेंट पे भी हम डिस्कस साथ में करेंगे ही। तो अगर हम इसके सिम्टम्स देखें तो सबसे पहले जो अगर इसका जो मेन सिम्टम आपको देखने में आता है वो यही है कि आपको फूड, लिक्विड या दोनों ही चीज़ें जो है निगलने में मुश्किल महसूस होती है। उसके बाद ऐसा महसूस होता है जैसे कि आपकी गले में या चेस्ट में आपका खाना जो है चिपक गया है। आपको जो है फूड जो है या फिर लिक्विड को निगलने में पेन या फिर डिस्कम्फर्ट महसूस होता है। खाना खाते हुए या खाने के बाद जो है आपको खांसी आ सकती है, आपका गला चोक हो सकता है, या फिर आपको ये भी फील होता है बहुत लोगों को इसमें कि आपका फूड या लिक्विड जो भी आपने खाया है वो रिगर्जिटेट मतलब वापस आ रहा है। तो ये बहुत अनईजी फीलिंग रहती है क्योंकि आप इस प्रॉब्लम में ठीक से खा पी नहीं सकते हैं। तो इसका एक और सिम्टम जो देखने में आता है वो होता है कि अनएक्सपेक्टेडली जो है आपका वेट कम होने लगता है या आप माल न्यूट्रिशन का शिकार हो सकते हैं। तो ये सारे सिम्टम रहते हैं कि आप जो हैं Dysphagia के जो है प्रॉब्लम का शिकार हैं और आपको इसके ट्रीटमेंट पे ज़रूर जो है इम्पॉर्टेंटली ध्यान देने की ज़रूरत है। तो इसके साथ ही सिम्टम के आपको जो है ये भी थोड़ा समझना चाहिए कि ऐसा क्यों होता है, क्या कारण होते हैं कि आपको जो है Dysphagia की प्रॉब्लम देखने में आती है। तो इसके कॉजेज़ की अगर हम बात करें तो इसमें जो है जो इम्पोर्टेंटली जो इसके कॉज देखने में आते हैं उसमें तो कुछ जो नर्वस डिसऑर्डर्स जिन लोगों को रहते हैं, ख़ास तौर से जैसे किसी को कोई स्ट्रोक की प्रॉब्लम हो रही है या फिर पार्किंसन या मल्टीपल स्क्लेरोसिस जैसी दिक्कत जिनको होती है, उनमें बेसिकली आपकी जो नर्व्स और मसल्स हैं वो अफेक्ट होती हैं। तो इसके साथ इसमें जो आपकी बॉडी की नर्व्स और मसल्स के साथ साथ जो आपकी स्वेलोइंग की, आपकी निगलने की नर्व्स और मसल्स हैं वो भी इफ़ेक्ट होती हैं, जिसकी वजह से आपको ये खाने पीने की दिक्कत महसूस होगी। सेकेंडली, इसमें कुछ स्ट्रक्चरल एबनॉर्मलिटीज़ के कारण से भी Dysphagia हो सकता है, जैसे कि जो आपकी फूड पाइप है जिसको हम इसोफेगस कहते हैं उसमें किसी प्रकार का कोई स्ट्रक्चर हो जाए, ट्यूमर हो जाए या आपकी इसोफेगस किसी कारण से नैरो हो जाए, तभी भी जो है आपको खाना निगलने में दिक्कत महसूस होगी।
इसके बाद किसी प्रकार का कोई मस्क मसल्स में डिसऑर्डर हो जाए, जैसे कि किसी मसल में डिस्ट्रॉफी हो जाए या फिर मिस्थेनिया ग्रेविस जैसी जो प्रॉब्लम रहती है, उसमें बेसिकली आपकी स्वेलोइंग की जो मसल्स हैं वो वीक हो जाती हैं और आपको खाना जो है, खाना की डिफ़िकल्टी इसमें आपको महसूस होती है। इसके बाद एक और कारण इसका देखा जाता है, वो जो डिज़ीज़ है उसको हम कहते हैं गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिज़ीज़, जिसको हम गर्ड के नाम से भी जानते हैं। तो इसमें मेनली जो आपका फूड पाइप है उसमें सूजन या फिर स्कारिंग जब हो जाती है तभी भी जो है आपको खाना खाने की दिक्कत महसूस होती है। तो ये कुछ कॉजेज़ हो सकते हैं जिस वजह से आपको ये प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। अब इसके बाद एक और सवाल उठता है कि Dysphagia की दिक्कत हमारी लाइफ में क्या प्रॉब्लम ला सकती है, क्या कॉम्प्लिकेशन इससे आ सकती है। तो इसकी कॉम्प्लिकेशन की अगर हम बात करते हैं, जैसे कि मैंने पहले भी कहा, क्योंकि आप इसमें ठीक से खा पी नहीं सकते हैं तो आपको जो है इससे माल न्यूट्रिशन या फिर डिहाइड्रेशन की दिक्कत हो सकती है। सेकेंडली, इसमें क्योंकि आपका खाना प्रॉपर फूड पाइप से नहीं जा रहा तो उसमें एक प्रोबेबिलिटी ये भी होता है कि खाना फूड पाइप में ना जा कर के एयर पाइप में चले जाए, तो उसकी वजह से जो है एस्पिरेशन न्यूमोनिया की दिक्कत आपको इसमें देखने में आ सकती है। उसके बाद क्योंकि आपको जो है खाने पीने की ही दिक्कत है तो आप अपने आप को जो है सोशलाइज़ करना कम कर देते हैं, लोगों से अलग रहते हैं, क्योंकि आपको बहुत एंग्जाइटी है। खाने की ही जब एंग्जाइटी है तो इंसान जो है कंफर्टेबल नहीं रहता है बाहर जाने के लिए, तो आपका जो है क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है इसमें रिड्यूस होती है। तो ये सारे समस्याएँ इसमें देखने में आती हैं। तो इसको ठीक करने के लिए अब Ayurveda में आप क्या कर सकते हैं, यही आज हमारा टॉपिक है, तो इसको जानने जानते हैं। तो कुछ आयुर्वेदिक हर्ब्स हैं जो इसमें बहुत फ़ायदा आपको दे सकती हैं, उनका आप प्रयोग कर सकते हैं। ऑफ कोर्स आपको अपने डॉक्टर की सलाह इसमें लेनी ही चाहिए। तो कुछ हर्ब्स की हम बात करते हैं जो नॉर्मली आपके घर में ही प्रेजेंट रहती हैं और आप आसानी से उनका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो उसमें सबसे पहली हर्ब की अगर हम बात करें तो वो जो है आपने जिनका सबका नाम भी सुना ही है, तो इम्पोर्टेंट है इसमें मुलैठी। तो मुलैठी का जो पाउडर रहता है, आप पाउडर के फॉर्म में या मुलैठी को डायरेक्टिव या चबा के इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें जो एंटी इन्फ्लामेटरी और सूदिंग प्रॉपर्टीज़ हैं वो आपके जो फूड पाइप है उसको आराम देंगी और आपकी Dysphagia की प्रॉब्लम को दूर करने में हेल्प करेंगी। सेकेंडली, आप आंवला का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि आंवला की जो एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ हैं उसमें विटामिन सी कंटेंट काफ़ी मात्रा में पाया जाता है और इसकी रिजुवनेटिंग प्रॉपर्टीज़ जो हैं आपके जो सिस्टम को कूलिंग इफ़ेक्ट देती हैं, कामिंग इफ़ेक्ट देती हैं और साथ ही आपके डाइजेस्टिव जूसेस को भी स्टिमुलेट करते हैं आपका खाना डाइजेस्ट करने के लिए। तो आंवला इसमें आपको फ़ायदा दे सकता है। इसके बाद आप बड़ी हरड़ जिसको हम हरीतकी कहते हैं उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी आपकी गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स जैसे कि गैस, ब्लॉटिंग या हार्ट बर्न की प्रॉब्लम है उसमें आराम देगा। और अगली अगर हर्ब की हम बात करते हैं वो है इसमें सौंफ का प्रयोग आप ज़रूर कर सकते हैं। वो आपके गैस, एसिडिटी, कॉन्स्टिपेशन के कारण से जब आपको जो है पेट दर्द या डिस्टेंशन की प्रॉब्लम हो जाती है उसमें काफ़ी आराम देगा। और एक और इंपॉर्टेंट हर्ब है इसमें, वो है पीपली का आप प्रयोग कर सकते हैं। पीपली आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रेंथ देती है और उसके साथ ही आपके लीवर, पेनक्रियाज और इंटेस्टाइन में जितने भी डाइजेस्टिव जूसेस रहते हैं उनको स्टिमुलेट करती है ताकि आपका खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो पाए। इसके बाद अगर हम बात करें कोरिएंडर की, तो कोरिएंडर जो है आपके पित्त को शांत करने का काम करता है, जिससे कि आप खाना आसानी से स्वेलो कर पाएंगे। आपको ऐसा फील नहीं होगा कि आपका खाना बाहर आ रहा है। और जो है और हर्ब्स की अगर हम बात करते हैं तो आप इसमें जिंजर का प्रयोग कर सकते हैं। तो आप जो है वन फोर्थ टेबल स्पून अदरक का रस और वन फोर्थ टेबल स्पून शहद को मिला कर के अगर जो है रेगुलरली यूज़ करते हैं तो आपकी Dysphagia की प्रॉब्लम के लिए बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि ये आपकी बेसिकली आपकी जो फूड पाइप है उसको जो है सूद करने का काम करता है। उसमें किसी भी प्रकार की स्कारिंग है उसको हील करने के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। इसके बाद एक और जो है हर्ब है जिसको आप प्रयोग कर सकते हैं, जिसको जो आम भाषा में आप कुल्थी के नाम से जानते हैं और जिसको हॉर्स ग्राम भी कहा जाता है। तो आप कुल्थी का पाउडर कर लीजिए। इसमें आप कुल्थी के पाउडर को अगर एक चम्मच थोड़ी देर अपने मुंह में रख के सक करते हैं, उसके बाद आप उसको निगल लीजिए, तो इससे जो आपके चेस्ट और आपके एब्डोमेन में किसी भी प्रकार की बर्निंग या आपके गले में सोर थ्रोट जैसा आपको महसूस हो रहा है तो उसमें काफ़ी आपको इससे आराम मिलेगा। तो इस प्रकार से आप इन हर्ब्स का प्रयोग करके अपनी Dysphagia की प्रॉब्लम में काफ़ी हद तक आराम पा सकते हैं। तो ये तो है फ्रेंड्स कुछ हर्ब्स और हर्बल रेमेडीज़ की बात। इसके साथ अगर हम मेडिसिन की बात करें तो कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिन काफ़ी इंपॉर्टेंट इसमें अपना रोल प्ले देती हैं। तो इसमें मेनली जिन कुछ हर्ब्स का अगर मैं नाम लूँ तो आप अविपत्तिकर चूर्ण का प्रयोग कर सकते हैं। शंखवटी इसमें बहुत अच्छा काम करती है। आप षडधरण चूर्ण का इस्तेमाल कर सकते हैं। रसराज रस आपके नर्वस सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने का काम करेगा। गुड़ूची आदि कषाय का आप इस्तेमाल कर सकते हैं आपके इम्यून सिस्टम को सही करने के लिए। और इसके साथ आप धन्वंतर घृत का इस्तेमाल इसमें अगर करेंगे तो आपकी Dysphagia की प्रॉब्लम में आपको डिज़ायर जो आपको फ़ायदा मिलेगा।
और आपको जो है खाने पीने में काफ़ी आसानी होगी। और जब, क्योंकि आप जब तक ठीक से खा पी नहीं पाएंगे तो आपकी सेहत अच्छी उसमें नहीं रह सकती है, इसलिए ये प्रॉब्लम को ठीक करना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आप ये सारे टिप्स को इस्तेमाल करके अगर किसी को भी आपको या आपके परिवार में या आपके लव्ड वंस में है इस तरीके की दिक्कत है, उनको आराम दे सकते हैं। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much friends for watching. Stay healthy, live well.